Hello and welcome back to all dear students. Welcome to Career Planet. Myself Shelly Gurwani and today we are going to start a new chapter that is biomolecule यानी कि जैव अणु। तो हिंदी में रहेगी बच्चों हमारी क्लास, हम नया चैप्टर पढ़ने वाले हैं जैव अणु। अब जैव अणु क्या होता है? तो बच्चों जैव यानी जीवित, लिविंग बॉडी, जीवित शरीर, और अणु यानी जीवित शरीर में पाए जाने वाले कार्बनिक पदार्थ। आपको पता है पूरी की पूरी बॉडी जो है वो ऑर्गेनिक मटेरियल है, सब कुछ कार्बनिक पदार्थ है, ठीक है। अब हम कहें कि भाई जीवित शरीर में पाए जाने वाले कार्बनिक पदार्थ कैसे? तो मुझे एक चीज़ बताओ, कोई भी लिविंग बॉडी है, कोई भी जीवित शरीर है, क्या लाइफ टाइम ग्रोथ चलती? तो हम कहेंगे ग्रोथ कैसे? भाई हमारी हाइट जितनी बढ़नी होती है तो वो एक प्रॉपर एज में बढ़ जाती, जैसे भी हम दिखते हैं वो प्रॉपर एज तक एक हो जाता है कि भाई हाँ इतना हाइट बढ़ेगा और ये ऐसे रहेगा। लेकिन बाल है ना, लाइफ टाइम बाल तो बढ़ते रहते, नेल्स बढ़ते रहते, मेंटेनेंस तो हम कहेंगे मेंटेनेंस भी होता रहता है। सर्दियों में स्किन ड्राई हो जाती है, मौसम बदलता है तो स्किन क्या हो जाती है, चेंज होती रहती है। और जितना हम नरिश करते, जितना हम हमारे शरीर को पोषण देते, तो वो ग्लो आपको दिखता है। तो ऐसा तो है नहीं कि मेंटेनेंस नहीं होगा, एक बार जैसे हमारा शक्ल हो गया, एक बार जैसे हम दिख गए तो लाइफ टाइम वैसे ही होंगे, नहीं। अगर आप अच्छा खाते हैं, है ना, बिल्कुल रेगुलर डाइट लेते हैं, विटामिन्स ले रहे हैं, जूसेस ले रहे हैं, जितना बॉडी को जो चीज़ नीड है वो ले रहे हैं, तो आपके फेस पे, आपकी बॉडी में वो चीज़ दिखती है। तो मेंटेनेंस यानी कि मरम्मत तो जीवन भर चलता है, ग्रोथ भी जीवन भर चलती है, है ना, और विकास, डेवलपमेंट, ये भी लाइफ टाइम चलता है। तो शरीर की वृद्धि, विकास और मरम्मत, है ना, ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस, तो हम कहेंगे हाँ ये तो लाइफ टाइम चलेगा। तो इसको चलाने के लिए एनर्जी भी तो चाहिए। तो शरीर की वृद्धि, विकास और मरम्मत के लिए मुझे ऊर्जा तो चाहिए। अब बच्चों ऊर्जा, एनर्जी का सोर्स क्या है? तो वैसे तो हम कहेंगे एनर्जी का सोर्स कार्बोहाइड्रेट, लेकिन क्या कार्बोहाइड्रेट से ही लाइफ चल जाएगी क्या? और कोई ज़रूरत नहीं? तो हम कहेंगे नहीं, कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा तो हमें प्रोटीन चाहिए, है ना। कार्बोहाइड्रेट भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, फैट, लिपिड भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, है ना। तो शरीर की वृद्धि, विकास और मरम्मत के लिए मुझे चाहिए ऊर्जा, और ऊर्जा मुझे मिलेगी जटिल कार्बनिक पदार्थ, ठीक है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड लाइक, तो मैं कह दूंगी लाइक कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, vitamin हो सकता है, प्रोटीन हो सकता है, लिपिड्स हो सकते हैं, ये सब तो चाहिए। तो बच्चों ये सारे ही क्या है, ये सारे ही जैव अणु हैं, है ना, Biomolecules. ये अपने आप में इंटरेक्ट करते हैं, आपस में अभिक्रियाएं करते हैं और हमारी बॉडी को वेल मेंटेन रखते हैं। तो हमें इस चैप्टर के अंदर कार्बोहाइड्रेट डिटेल में पढ़ना है, प्रोटीन डिटेल में पढ़ना है, vitamin भी पढ़ना है, थोड़ा बहुत हार्मोन्स भी पढ़ना है और enzyme भी पढ़ना है। और फाइनली एंड नहीं हुआ, न्यूक्लिक एसिड, डीएनए और आरएनए, उसको भी डिस्कस करना। तो ये सारे के सारे क्या है बच्चों, तो हम कहेंगे ये सब के सब जैव अणु हैं।
ठीक है, तो स्टार्ट हम करेंगे कार्बोहाइड्रेट से। तो सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि भाई जैव अणु क्या है, आप तो इतना बता दो। तो बच्चों जैव अणु देखेंगे, प्रत्येक जीव को अपनी वृद्धि, मरम्मत व विकास, ठीक है, वृद्धि मतलब हो गया ग्रोथ, मरम्मत यानी मेंटेनेंस, लाइफ टाइम मेंटेनेंस चलता है बॉडी का, और विकास यानी कि डेवलपमेंट। ठीक है, तो वृद्धि, विकास व मरम्मत के लिए सामान्य जैविक अभिक्रियाओं के लिए उसको ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो हम कहेंगे ठीक है, ग्रोथ, मेंटेनेंस, डेवलपमेंट और जो भी बॉडी के अंदर केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं उनके लिए सबको एनर्जी चाहिए। अब बच्चों एनर्जी का जो सोर्स है वो है जटिल कार्बनिक पदार्थ, इनकी बायोकेमिकल रिएक्शंस, इनकी जैव रासायनिक अभिक्रियाएं। ठीक है, क्योंकि बॉडी के अंदर हो रही है ना भाई रासायनिक अभिक्रियाएं, तो लैब में तो नहीं कर रहे हो, इंडस्ट्री में तो नहीं कर रहे हो, शरीर के अंदर हो रही है, तो जीवित शरीर में होने वाली जैव रासायनिक अभिक्रियाएं, बायोकेमिकल रिएक्शंस। ठीक है, अब बच्चों वे कार्बनिक पदार्थ जो शरीर की वृद्धि, विकास, मरम्मत और सामान्य रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए आवश्यक होते हैं उन्हें हम कहते हैं जैव अणु। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि भाई बायोमोलिक्यूल क्या है, तो हम कहेंगे हमारी बॉडी का वृद्धि, ग्रोथ, मेंटेनेंस, मरम्मत, डेवलपमेंट, विकास और जो भी बॉडी के अंदर रिएक्शंस हो रही है हमारे जीवित शरीर में, जो भी जैव रासायनिक अभिक्रियाएं हो रही है, तो रिएक्शन के लिए रिएजेंट क्या है, है ना। कोई भी अभिक्रिया कराओगे तो क्रियाकारक क्या है, तो वो जो क्रियाकारक है एक्चुअली वो जैव अणु है। अब चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो, चाहे प्रोटीन हो, चाहे आपका लिपिड हो, ठीक है, ये सब हम कार्बो, इन सबको हम क्या करेंगे, जैव अणु की कैटेगरी में डाल देंगे। ठीक है, तो बच्चों जैव अणु के उदाहरण की बात करें तो <clears throat> carbohydrate, protein, lipid, nucleic acid. तो न्यूक्लिक एसिड समझ गए तुम, डीएनए और आरएनए। ठीक है, तो जैव अणु आपस में अन्योन्य क्रियाएं, इंटरैक्शंस, आपस में अभिक्रियाएं करते रहते हैं तथा जैविक प्रणाली का आधार, जैविक प्रणाली मतलब लिविंग सिस्टम यानी हमारी बॉडी। ठीक है, कोई भी चीज़ अगर कम पड़ जाएगी ना बच्चों तो बॉडी बोल जाएगी, है ना। शरीर में प्रोटीन की कमी है तो आपको दिख जाएगा ये प्रोटीन की कमी है, गड़बड़ चल रहा है, है ना। vitamin की कमी है, हर vitamin की कमी होते ही क्या हो गया, तो हम कहेंगे कि वो बोल जाएगा vitamin ए, तो हम कहेंगे नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिखना ही बंद हो जाता है, रतौंधी जिसे बोलते हैं। अब vitamin बी, तो हम कहेंगे कौन सा vitamin, vitamin बी मतलब कौन सा vitamin, बी वन है, बी टू है, बी सिक्स है, बी ट्वेल्व है, है ना। vitamin C तो आपने पढ़ा है स्कर्वी हो जाता है, स्कर्वी मतलब मसूड़ों से खून आने लग जाता है, गम्स में प्रॉब्लम हो जाता है। vitamin डी की कमी, हड्डियां कमज़ोर हो जाती है, बच्चों में मोस्टली होता है, रिकेट्स हो जाता है। ठीक है, तो बहुत सारे vitamin है। इवन हेयर लॉस जो होता है, है ना, मतलब बाल झड़ जाते हैं, गंजापन जो आता है वो भी vitamin की वजह से आता है।
तो हम कहेंगे भाई ये हमारा बेस है, अगर इनमें कुछ भी कम हुआ, कार्बोहाइड्रेट अगर कम हो गया तो बच्चों एनर्जी नहीं रहेगी, शरीर में ग्लूकोज की कमी है तो आपको पता है बीमार हो जाते हैं तो ग्लूकोज की ड्रिप चढ़ती है ना, रात दिन रात दिन क्या करते हैं, ग्लूकोज की ड्रिप चढ़ाओ, एनर्जी लेके आओ, क्योंकि बेस तो वही है। तो ये सारे के सारे मॉलिक्यूल्स जो है वो एक लिविंग सिस्टम का बेस बनाते हैं, जीवित शरीर है ना, क्या लाइन लिखा है इन्होंने, जैविक प्रणाली का आधार बनाते हैं। कि भाई अगर बॉडी है, लिविंग बीइंग है, तो उसके अंदर ये चीज़ें होना प्रॉपर अमाउंट में मस्ट है, होनी ही चाहिए। ठीक है, मसल्स बनानी है, जिम जाते हो तो सिर्फ एक्सरसाइज करने से मसल्स बन जाएंगी क्या? सबसे इंपॉर्टेंट वो प्रोटीन बोलेगा कि नहीं, आप प्रोटीन शेक लो, सुबह शाम प्रोटीन लो, इतना इतना प्रोटीन तो आपके शरीर में चाहिए ही चाहिए, तब आपकी अच्छी सुडौल बॉडी दिखेगी, है ना। तो हम कहेंगे हाँ भाई हर चीज़ प्रॉपर अमाउंट में होगी तो बॉडी वैसे ही दिखेगी, ज़्यादा होगी, फैट ज़्यादा हो गया तो भाई टायर तो बन ही जाता है, आजकल बहुत कॉमन है, है ना, तो वो बोल जाएगा। ठीक है, तो ये सारे के सारे हमारे शरीर में जैव अणु हैं। ठीक है, अब पहला जैव अणु है बच्चों कार्बोहाइड्रेट, जिसे हमें डिस्कस करना है। ठीक है, अब बच्चों कार्बोहाइड्रेट नाम से क्या लग रहा है, तो हम कहेंगे भाई कार्बोहाइड्रेट यानी हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। कोई पूछे कार्बोहाइड्रेट क्या है तो इंग्लिश में तो हमें लिखना चाहिए हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। अब हाइड्रेट यानी वाटर, हाइड्रेट मतलब वाटर, और कार्बन और वाटर का क्या रिलेशन, तो हम कहेंगे नहीं कार्बन के जल युक्त यौगिक, मतलब कार्बन तो होना ही चाहिए, साथ में वाटर होना चाहिए। ठीक है, तो भाई हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन मतलब कार्बन के जल युक्त यौगिक। ठीक है, अर्थात कार्बन के जल युक्त यौगिकों को कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। ठीक है, कार्बन के जल युक्त यौगिक कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। अब बच्चों अगर मैं इसी फॉर्मूले को, मतलब इसी लाइन को कंसिडर करूं कि what is carbohydrates, hydrates of carbon, carbon के जल युक्त यौगिक को हम कार्बोहाइड्रेट्स कहते हैं, तो फॉर्मूला बनाइए, तो हम कहेंगे बिल्कुल। तो बच्चों इनका सामान्य सूत्र, कार्बोहाइड्रेट्स का जनरल फॉर्मूला क्या हुआ, तो हम कहेंगे कार्बन तो है जितने हैं, वाटर कंटेनिंग कंपाउंड यानी H two O whole Y, ठीक है, तो क्या इस फॉर्मूले से तुम देख के कह सकते हो कि सी एक्स, तो भाई सी एक्स क्या है, तो हम कहेंगे कार्बन, और साथ में क्या है बच्चों, तो हम कह रहे हैं एच टू ओ, है ना, यानी कि <clears throat> कार्बन और कार्बन के जलयुक्त यौगिक, कार्बन है साथ में वाटर है। ठीक है, तो एक्स और वाई की वैल्यू रख दो, तो रख देंगे, उदाहरण दे देते हैं हम। तो देखो एग्जाम्पल, तो देखो आगे बढ़ेंगे हम कि मोनोसेकेराइड क्या होता है, डाइसेकेराइड क्या होता है, ट्राई क्या होता है, ओलिगो क्या होता है, पॉली क्या होता है, ये सब पढ़ना ही है और डिटेल में पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है, मस्ती से, है ना। तो फिलहाल मैं नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें लिख देती हूँ कि भाई मोनोसेकेराइड मतलब फिलहाल तुम ध्यान रखो भाई ग्लूकोज फ्रक्टोज से सी सिक्स वाला एग्जाम्पल है ना। ग्लूकोज का फॉर्मूला तो तुम कह दोगे C six H twelve O six, fructose का तो तुम कहोगे फॉर्मूला तो यही है। तो फिर फॉर्मूला दोनों का सेम है तो नाम अलग अलग क्यों है? तो मैंने तुम्हें पहले भी सिखा रखा है बच्चों कि ग्लूकोज का फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड है और फ्रक्टोज का फंक्शनल ग्रुप क्या है, कीटोन है। भाई मैं तुम्हें कहूँ ब्यूटीन लिखो तो तुम ब्यूटीन का फॉर्मूला बोलो, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अणुसूत्र, तो तुम कहोगे सी फोर एच एट। अब सी फोर एच एट तो तुमने मुझे पकड़ा दिया, पर वो वन ब्यूटीन है, क्या वो टू ब्यूटीन है, क्या वो आइसोब्यूटिलीन यानी कि टू मैथिल प्रोपीन है? ये तो बोला ही नहीं, आपने तो कह दिया सी फोर एच एट, तो वैसे कि वैसे आपने तो कह दिया C six H twelve O six, तो मैं कहूँगी भाई ये फॉर्मूला तो ग्लूकोज का भी है और ये फॉर्मूला फ्रक्टोज का भी है, तो फॉर्मूला सेम है लेकिन अंदर का स्ट्रक्चर तो डिफरेंट होगा। ठीक है, तो इतना डरना नहीं करे, दोनों का फॉर्मूला तो सेम है, नाम अलग अलग क्यों बता रहे हो। ठीक है, तो हम कहेंगे ओके भाई कार्बोहाइड्रेट के एग्जाम्पल्स दो, है ना। तो बच्चों Carbohydrates इनको जनरली सेकेराइड्स बोलते हैं, जैसे मैंने कहा ना मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड, तो सेकेराइड मतलब शुगर्स, है ना। तो जनरली सेकेराइड जो टर्म आया है ग्रीक भाषा से रिलेटेड शब्द है सेकेरॉन, सेकेरॉन यानी कि शुगर। ठीक है, तो हम कहेंगे नहीं अच्छा carbohydrate, hydrates of carbon, carbon के जल युक्त यौगिक को हम कार्बोहाइड्रेट कह देंगे और इनका जनरल फॉर्मूला ये है। ठीक है, हम ऐसा भी कह सकते हैं कि भाई पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन को हम Carbohydrates कहते हैं, लेकिन उस तक हम पहुंचेंगे ना, टाइम लगेगा उसमें, है ना। आपको कहीं डेफिनेशन मिलेगा या आप कहीं पढ़ रहे हो बुक में या इधर उधर, तो आपको लगेगा कि आपने तो ये लिखा, बुक में तो लिखा है पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉली मतलब बहुत सारे, एक से तो ज़्यादा ही होना चाहिए, हाइड्रोक्सी यानी ओ एच, और फंक्शनल ग्रुप जो है that is may be aldehyde और मे बी कीटोन। तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन को हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। सही है, गलत नहीं है, लेकिन अभी नहीं आएगा, थोड़ी देर बाद में आएगा, तब हम जाएंगे कि अच्छा ये तो कुछ कुछ लग रहा है ऐसा, इसको भी कार्बोहाइड्रेट बोलना चाहिए। ठीक है, तो फिलहाल अगर मैं कहूँ Carbohydrates बोले बच्चों तो आप कहेंगे कार्बन के जल युक्त यौगिक, तो ये रहा कार्बन, ये रहा जल और एक्स वाई कितने भी रख सकते हैं। ठीक है, उदाहरण दीजिए, तो पहले मैं Monosaccharides लिखती हूँ अपने एग्जाम्पल में। तो मेरे पास है पहला ग्लूकोज, ओके बच्चों, तो पहला एग्जाम्पल मेरे पास रहेगा ग्लूकोज, या फिर मैं कह दूंगी फ्रक्टोज, ठीक है, या मैं कह दूंगी गैलेक्टोज, तीनों का फॉर्मूला सेम है। तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज फिलहाल ध्यान रखेंगे, फॉर्मूला तीनों का सेम ही रहेगा, C six H twelve O six. और डिटेल में कोई पूछ लेगी क्या है, तो फिलहाल के लिए हम लिखते टाइम तो हम लिख देंगे ना कि भाई ये मोनोसेकेराइड्स है, ठीक है, क्या है कैसे है वो तो बाद में पढ़ लेंगे, बट एक बार बोल तो सकते हैं कि हाँ भाई ये मोनोसेकेराइड्स है, फिलहाल याद रखो, ठीक है। अब और कुछ होता है क्या कार्बोहाइड्रेट, तो हम कहेंगे हाँ बिल्कुल, सुक्रोज, सब पढ़ने हैं बच्चों डिटेल में, सबके तीन तीन स्ट्रक्चर पढ़ने हैं, आपको टेंशन ही नहीं लेना है, दो दो तो पढ़ने ही हैं, तीन नहीं पढ़ने तो दो तो पढ़ने ही हैं, चलो ठीक है। एक और क्लास लेंगे नीट जेई की, तो उसमें और डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो यहाँ पे हम जो भी एनसीईआरटी में है वो एज इट इज डिस्कस कर लेंगे। तो बच्चों सुक्रोज, माल्टोज एंड लैक्टोज, ये भी कार्बोहाइड्रेट के एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इनका जो फॉर्मूला है बच्चों वो शुगर वाला फॉर्मूला है, जैसे आपको कहा ग्लूकोज का फॉर्मूला तो आपने ये लिख दिया, अगर मैं कहूँ शर्करा, शुगर, तो शुगर में क्या करते हो, सी ट्वेल्व करते हो, है ना। एक्चुअली इसका डबल करके वाटर माइनस कर दो, C six H twelve O six है ना बच्चों, तो C six H twelve O six, ठीक है, डबल करो तो एक बार और लिख दो C six H twelve O six, और वाटर माइनस कर दो तो कर दो, तो कार्बन कितने हो गए, छः छः बारह, हाइड्रोजन बारह बारह चौबीस, दो कम कर दो बाईस, और ऑक्सीजन छः छः बारह और एक कम कर दो तो ग्यारह। यही है, यही याद करा हुआ है, है ना। तो एक्चुअली मोनोसेकेराइड का डबल वाटर माइनस तो तुम्हारा तैयार हो जाता है disaccharide, C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। तो भाई छः वाला मोनो था, दुगना कर दिया और कंबाइन करने के लिए वाटर माइनस किया, तो दिस इज डाइसेकेराइड। अब इनकी हिंदी नहीं है बच्चों को, मोनोसेकेराइड को हिंदी में क्या कहते हैं, तो नहीं है ना। अगर आपका लाइव क्लास होता तो आप पूछते कि मोनोसेकेराइड को हिंदी में क्या कहते हैं, तो कुछ नहीं कहते भैया, मोनोसेकेराइड ही याद रखना है, ठीक है। तो मोनो हो गया और डाई हो गया। अब आप कहेंगे तीनों का फॉर्मूला एक है, तो बिल्कुल है, संरचना अलग-अलग है, तीनों की स्ट्रक्चर क्या है, अलग-अलग है। भाई दो मोनो को जोड़ दो तो डाई बनेगा, तो दो मोनो कौन से, क्या दो ग्लूकोज, क्या ग्लूकोज फ्रक्टोज, है ना, या फिर ग्लूकोज में भी आगे हम पढ़ेंगे अल्फा बीटा, तो कौन सा, या ग्लूकोज गैलेक्टोज, क्या करना क्या चाहते हो, अल्फा बीटा, बहुत डिटेल में है। तो फिलहाल हम कहेंगे भाई दो मोनो का कॉम्बिनेशन डाई, अब दोनों मोनो सेम हो उसकी क्या गारंटी है? सेम हो भी सकते हैं, सेम ना भी हो सकते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल सुक्रोज, तो बच्चों ग्लूकोज फ्रक्टोज का कॉम्बिनेशन होता है सुक्रोज। लेकिन अगर मैं तुम्हें कहूँ माल्टोज, तो ग्लूकोज और ग्लूकोज का कॉम्बिनेशन होता है माल्टोज। और अगर मैं कहूँ लैक्टोज, तो भाई ग्लूकोज और गैलेक्टोज का कॉम्बिनेशन होता है लैक्टोज। तो अलग-अलग है ना स्ट्रक्चर, क्या बेसिक ढांचा ही अलग-अलग है, फॉर्मूला सेम आ रहा है, उससे क्या, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डाइसेकेराइड। नाउ स्टूडेंट्स पॉलीसेकेराइड, तो हम कहेंगे देखो स्टार्च का फॉर्मूला बोलो, तो जो फॉर्मूला तुम स्टार्च का बोलोगे वही फॉर्मूला सेल्यूलोज का निकलेगा। तो बच्चों स्टार्च हो गया, सेल्यूलोज हो गया, ठीक है, और एक और मिलेगा तुम्हें ग्लाइकोजन, है ना, फॉर्मूला उसका भी सेम ही रहेगा। तो स्टार्च है, सेल्यूलोज है, ग्लाइकोजन है। तो भाई स्टार्च क्या है, तो तुम्हें क्या करना था, ग्लूकोज में से ही वाटर माइनस करते चलो, ग्लूकोज या मोनोसेकेराइड में भी ग्लूकोज क्यों भाई ये दो तीन नाम और है, है ना, सबका फॉर्मूला तो एक ही है। तो तुम क्या करो, इसी में से बच्चों, इसी में से वाटर माइनस कर दो और चेक करो तो C six H ten O five, और ऐसे बहुत सारे अणु जोड़ दो तो बहुलक हो जाएगा। तो C six H ten O five और होल है, मतलब पॉलीमर है, बहुलक है, तो बहुत सारे अणु आपस में जुड़ गए, तो बहुत सारे जुड़ गए, तो भाई ये पॉलीसेकेराइड हो गया, फॉर्मूला यही रहेगा। तो हम कहेंगे ठीक है भाई, तीसरी चीज जो है वो है पॉलीसेकेराइड, ठीक है। तो यहाँ तक तो क्लियर होता क्या है कार्बोहाइड्रेट, एक बार स्लाइड वन से चेक कर लेते हैं। <clears throat> तो स्लाइड वन से पढ़ेंगे बच्चों, नोट्स बना रहे हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, है ना। Biomolecules, सबसे पहले Biomolecules क्या है, तो हम कहेंगे भाई प्रत्येक जीव को अपनी वृद्धि यानी कि ग्रोथ, मरम्मत यानी कि मेंटेनेंस और विकास यानी कि डेवलपमेंट। तो वृद्धि, विकास व मरम्मत के लिए उनको चा-, क्या चाहिए, तो हम कहेंगे भाई उनको चाहिए एनर्जी। अब एनर्जी कहाँ से मिलेगी, तो हम कहेंगे एनर्जी कुछ जटिल कार्बनिक अणु हैं, ठीक है। अब वो जटिल कार्बनिक अणु कौन से हैं, तो हम कहेंगे जटिल कार्बनिक अणु तो बहुत सारे हो सकते हैं, है ना। जटिल कार्बनिक अणु प्रोटीन हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, लिपिड हो सकता है, शुगर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों वे कार्बनिक पदार्थ जो शरीर की वृद्धि, विकास, मरम्मत और नॉर्मल बायोकेमिकल रिएक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उत्तरदायी होते हैं, उन्हें हम कहेंगे जैव अणु।
ठीक है, अब एग्जाम्पल तो हम एग्जाम्पल लिख लेंगे। पूरी लिविंग सिस्टम का बेस क्या है, तो जैव अणु। अब जैव अणु में पहला हमें डिस्कस करना था Carbohydrates. ओके, तो बच्चों Carbohydrates नाम से क्या लग रहा है, तो हम कहेंगे हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। ठीक है, कार्बन के जल युक्त यौगिक। फॉर्मूला क्या है, तो C X H two O whole Y. अब वैल्यू पुट कर लो, तो देखो कार्बन एक्स की वैल्यू छः रख देती हूँ तो सी सिक्स, वाई की वैल्यू भी छः रख दो तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और ओ सिक्स, तो C six H twelve O six यानी कि Monosaccharides. ठीक है, एक्स की वैल्यू तो रख दो तुम बारह, सी ट्वेल्व, और वाई की वैल्यू कितनी रख दो, ग्यारह रख दो, तो H twenty two O eleven. ठीक है, फिर एक्स की वैल्यू छः रख दो तो सी सिक्स, वाई की वैल्यू पाँच रख दो तो H ten O five whole N. तो भाई जनरली सारे Carbohydrates जो है इसको फॉलो करते हैं, लेकिन Carbohydrates के अलावा भी कुछ कंपाउंड ऐसे हैं बच्चों जो क्या करते हैं, इस फॉर्मूले को फॉलो करते हैं। ठीक है, तो वो भी हमें पता होनी चाहिए। कार्बोहाइड्रेट का जनरल फॉर्मूला क्या है, तो हम कहेंगे भाई कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र है, Carbohydrates का जनरल फॉर्मूला सामान्य सूत्र क्या है, तो हम कहेंगे सामान्य सूत्र है C X H two O whole Y. तो हमने इसमें वैल्यू पुट करके देखी, x की वैल्यू छः, y की वैल्यू छः, x की वैल्यू हमने रखी बारह और y की वैल्यू हमने कितनी रखी ग्यारह, तब भी हमने देखा। फिर एक बार x छः रखा, y पाँच रखा, तब भी हमने देखा। स्टार्च था, सुक्रो सॉरी स्टार्च था, सेल्यूलोज था और ग्लाइकोजन भी था। ठीक है, अब भाई जनरली तो उसको सब फॉलो कर ही रहे, लेकिन बच्चों कुछ यौगिक ऐसे भी ज्ञात हैं। ठीक है, थोड़ा सा थियरी और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी रहेंगे। तो बच्चों कुछ यौगिक ऐसे भी ज्ञात हैं जो इस सूत्र का पालन करते हैं। कुछ यौगिक ऐसे भी ज्ञात हैं जो कार्बोहाइड्रेट के जनरल फॉर्मूले को फॉलो करते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट के सामान्य सूत्र का पालन करते हैं। ठीक है, सामान्य सूत्र का पालन करते हैं, but they are not carbohydrate. भाई हमने तो ये पढ़ लिया कि भाई जो उसको फॉलो करेगा वो कार्बोहाइड्रेट, जो फॉलो नहीं करेगा वो कार्बोहाइड्रेट नहीं। लेकिन कुछ कंपाउंड ऐसे जो उसको फॉलो करते हैं लेकिन वो कार्बोहाइड्रेट नहीं है, तो सामान्य सूत्र का पालन करते हैं, परंतु परंतु बच्चों वे कार्बोहाइड्रेट नहीं है। ये गड़बड़ हो गई भाई, वे कार्बोहाइड्रेट नहीं है।
अब ये क्या बात है, कार्बोहाइड्रेट को फॉलो कर रहे हो, फॉर्मूले को फॉलो कर रहे हो और कार्बोहाइड्रेट नहीं है, कैसे? तो हम कहेंगे भाई एग्जाम्पल्स देखेंगे। फर्स्ट एग्जाम्पल है फॉर्मल्डिहाइड। तो बच्चों फॉर्मल्डिहाइड तो पता है ना, एक कार्बन वाला एल्डिहाइड क्या होता है? तो हम कहेंगे एक कार्बन वाला एल्डिहाइड फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है। तो एल्डिहाइड तो लिखना आता है, सी डबल बॉन्ड हो, कोने पे एच लग जाएगा, एक ही कार्बन रखना है तो दूसरे कोने पे भी एच लग जाएगा। शॉर्ट में लिखो तो सी एच टू ओ लिख दो, C H two O formaldehyde. अब थोड़ा ध्यान से देखो, एक्स और वाई की वैल्यू में वन रख दूँ तो एक्स एक रख दूँ और वाई भी एक रख दूँ तो ये बन जाएगा। तो भाई फॉर्मल्डिहाइड ये तो एल्डिहाइड है, है ना, बहुत खतरनाक है। खतरनाक इन द सेंस तुमने देखा होगा, बायो लैब देखी होगी, तो बायो लैब में अलग अलग तरह के जानवर पड़े होते हैं, कभी छिपकली पड़ी है, कोई प्लांट पड़ा है, है ना, अलग अलग तरह के जीव जंतु पड़े रहते हैं। <clears throat> अब उनको प्रिजर्व करने के लिए एक लिक्विड होता है जिसमें बहुत गंदी स्मेल आती, तो भाई वो जो लिक्विड है जो बायोलॉजिकल स्पेसिमेन को प्रिजर्व कर रहा है, है ना, जो जीवों को परिरक्षित करता है, तो जीवों के परिरक्षण के लिए हम फॉर्मेलिन, फॉर्मेलिन यानी फॉर्मल्डिहाइड का चालीस प्रतिशत जलीय विलयन उसको काम में लेते हैं। तो वो कहाँ से कार्बोहाइड्रेट हो गया, हमारी बॉडी में कहाँ से आ गया भाई? पॉसिबल नहीं है, हम कहेंगे नहीं भाई गड़बड़ है। तो ये कार्बोहाइड्रेट नहीं है, बट हाँ इस फॉर्मूले को फॉलो करता है, ठीक है। तो एक आध तो हम चला ले तो हम कहेंगे एक आध नहीं है भाई, और है। दूसरा उदाहरण है बच्चों, पहले एसिटिक एसिड लिख लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल जो है दैट इज, सेकेंड एग्जाम्पल है बच्चों एसिटिक एसिड, एसिटिक अम्ल। फॉर्मूला क्या है तो हम कहेंगे C H three C O O H. अब तो हम इसका मोलिकुलर फॉर्मूला बना लेते हैं, मतलब बंद कर लेते हैं इसको। तो भाई C two H four O two acetic acid C H three C O H या C two H four O two. अब चेक कर लो, तो भाई एक्स की वैल्यू दो रख दो और वाई की भी दो रख दो, तो सी टू एच फोर और ओ टू, तो एसिटिक एसिड सिरका दो परसेंट एसिटिक एसिड होता है, विनेगर, ये कब से कार्बोहाइड्रेट हो गया, ये तो एसिड है। कार्बोहाइड्रेट तो हम आगे पढ़ेंगे, शुगर्स और नॉन शुगर्स, या तो शुगर होता है या शुगर नहीं होता है, ठीक है। ये कहाँ से पहुंच गया, एसिड तो नहीं होता कम से कम। तो हम कहेंगे ठीक है भाई ये भी इस फॉर्मूले को फॉलो कर रहा है, बट स्टिल ये कार्बोहाइड्रेट नहीं है, ठीक है। और कोई उदाहरण दो तो हम कहेंगे बिल्कुल तैयार है भाई लैक्टिक एसिड, है ना, दूध जब दही में कन्वर्ट होता है तो आपने जीव पढ़े होंगे लैक्टिक बेसिलाई, ठीक है, और दही खट्टा होता है ना, एसिड कौन सा होता है, lactic acid, two hydroxy propanoic acid. देख लो लंबी श्रृंखला तुम्हें दिखी होगी तीन कार्बन की, तो बच्चों तीन कार्बन प्रोपेनोइक एसिड, टू पे ओ एच है, प्रीफिक्स लगाओ हाइड्रोक्सी, तो टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड यानी कि लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक एसिड। अब बंद करके फॉर्मूला भी लिख देती हूँ, तो तुम कहोगे अच्छा ठीक है भाई C three H six O three, X और वाई की वैल्यू तीन रख दें क्या, सी थ्री एच सिक्स हुआ ना, तीन चार पाँच और छः, और ऑक्सीजन भी तीन है। एक्स की वैल्यू तीन रख दो और वाई की वैल्यू भी तीन रख दो, तो C three H six O three lactic acid. तो ये भी इसको फॉलो कर रहा है, पर ऐसा थोड़ा ना कि कार्बोहाइड्रेट है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि ऐसे यौगिकों के नाम बताइए जो कार्बोहाइड्रेट के सामान्य सूत्र का पालन करते हैं बट वो कार्बोहाइड्रेट नहीं है, तुम कहोगे एक बताऊं, दो बताऊं, तीन बताऊं। पहला फॉर्मल्डिहाइड, दूसरा एसिटिक एसिड, तीसरा लैक्टिक एसिड। ओके भाई, बढ़िया, कोई तकलीफ नहीं, समझ में आ गया यहाँ तक तो ठीक है। अब बच्चों भाई हमने तो पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट, तो हम कह देंगे कि भाई कार्बोहाइड्रेट मतलब C X H two O whole Y को पालन करना चाहिए, तो करना चाहिए तो तीन जने पालन कर रहे हैं पर तुम्हारे निकले तो नहीं कार्बोहाइड्रेट, तो हम कहेंगे हाँ नहीं निकले, कोई बात नहीं, हो जाता है। अब एक्स्ट्रा आ गए तो कोई बात नहीं, लेकिन खुद के घर का आदमी तो धोखा नहीं देना चाहिए। तो घर का आदमी धोखा दे रहा है ऐसे कैसे? तो बच्चों एक शुगर है हमारे पास, परंतु परंतु बहुत है एक तो इसमें रैमनोज है ना, ओ ज्यादा ध्यान रखना शुगर के पीछे, ग्लूकोज, सुक्रोज, माल्टोज, ओ ज्यादा ओ ऐसी, ठीक है। तो बच्चों रैमनोज शुगर, और हिंदी में लिखना है तो हम लिख लेंगे रैमनोज शर्करा, रैमनोज शर्करा, ठीक है। अब बच्चों बोल ही दिया शुगर, तो शुगर मतलब कार्बोहाइड्रेट। आगे क्लासिफिकेशन देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट तो दो भागों में बांटो, मे बी शुगर और नॉट शुगर, यानी कि नॉन शुगर, शर्करा या अशर्करा। तो भाई रैमनोज शुगर बोल दिया, तो जब मैंने शुगर बोल दिया तो तुम कहोगे कार्बोहाइड्रेट तो है, है ना। तो बच्चों इसका फॉर्मूला चेक करो, तो रैमनोज शुगर का फॉर्मूला है सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स की जगह फाइव ही है, C six H twelve O five है। अतः ये कार्बोहाइड्रेट होते हुए भी इसके जनरल फॉर्मूले को तो फॉलो नहीं कर रही, तो ये तो घर के लोगों ने धोखा दे दिया भाई, कम से कम बाहर वाले आ गए इस फॉर्मूले को फॉलो भी कर रहे हैं तो हम कहेंगे ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन हमारे जो भी कंपाउंड्स थी, हमारे जो भी शुगर्स थी, वो सारे इस फॉर्मूले को फॉलो कर रहे हैं। तो एक शुगर हमारे घर की भी ऐसी निकल गई जो इसको फॉलो नहीं कर रही, है ना। आगे एक और आएगी डीऑक्सीराइबोज शुगर, वहाँ पे भी गड़बड़ हो जाएगा एक ऑक्सीजन एटम का, तो वो भी नहीं करेगी। तो अतः ये कार्बोहाइड्रेट होते हुए भी, कार्बोहाइड्रेट होते हुए भी इसके सामान्य सूत्र का पालन नहीं करती है, ठीक है भाई।
सामान्य सूत्र का पालन नहीं करती है, मतलब हम कहेंगे x और y की वैल्यू रखनी थी हमें, तो x की वैल्यू सिक्स रख दो तो सी सिक्स, अब H इसका ट्वेल्व आ रहा है तो y की वैल्यू भी इसने क्या रखी होगी सिक्स, तो फिर ऑक्सीजन पाँच कहाँ से लिया है भाई, ऑक्सीजन छः आने चाहिए थे। तो हम कहेंगे नहीं ये तो गड़बड़ हो गई कि रैमनोज जो है बच्चों वो क्या है, तो हम कहेंगे रैमनोज शुगर तो है लेकिन वो इसके फॉर्मूले को फॉलो नहीं करती है। ठीक है, यहाँ तक भी चला लेते हैं कि हाँ चलो फॉर्मूले को फॉलो नहीं करती है। अब बच्चों है हमारे पास कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। ठीक है, तो देखो हमने कार्बोहाइड्रेट को कैसे कैटेगराइज किया है, वर्गीकृत किया है। तो कार्बोहाइड्रेट मैं आपको आपसे कह रही हूँ या तो शुगर होगा या शुगर नहीं होगा। तो शुगर है तो शर्करा और शुगर नहीं है तो अशर्करा। ठीक है, अब अशर्करा तो हम कहेंगे अशर्करा समझो जो शुगर नहीं है, अब शुगर नहीं है मतलब तो हम कहेंगे चलो वाइट तो हो सकता है, है ना, लेकिन पानी में नहीं घुलता होगा, स्वाद में मीठा नहीं होगा, शुगर तो क्रिस्टल होती है, क्रिस्टल नहीं होगा। ठीक है, तो और शुगर है तो भाई वाइट होगा, श्वेत होगा, ठोस होगा, क्रिस्टलीय ठोस होगा, जल में विलय होगा, स्वाद में मीठा होगा। अब वो वाइट तो है, चलो नॉन शुगर भी है ना, ट्रांसपेरेंट होता है एक्चुअली, तो हम कहेंगे चलो श्वेत है, क्रिस्टल नहीं है, जल में विलय नहीं है, स्वाद में मीठा भी नहीं है, तो नॉन शुगर। अब शुगर में क्या, तो बच्चों मोनोसेकेराइड और ओलिगो। अब ओलिगो इसलिए क्योंकि भाई मोनो, फिर मोनो का कॉम्बिनेशन बनाया दो वाला तो डाई, तीन वाला बना दो तो ट्राई, चार वाला बना दो तो टेट्रा, तो ऐसे चलता जाएगा ना भाई, डाईसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड, टेट्रासेकेराइड, पेंटासेकेराइड, तो दो से आठ यूनिट को जोड़ दो, है ना, मतलब दो वाला भी, तीन वाला भी, चार वाला भी, ऐसे। तो two to eight units of monosaccharide, monosaccharide की दो से आठ इकाइयां परस्पर मिलकर जो शुगर बनाएंगी उसे हम कह देंगे ओलिगोसेकेराइड। तो डाई, ट्राई, टेट्रा और फिर डैश डैश कर दिया पेंटा, हेक्सा, सब हम इसमें रख लेंगे। और नॉन शुगर तो हम कहेंगे भाई स्टार्च भी कार्बोहाइड्रेट है, सेल्यूलोज भी कार्बोहाइड्रेट। अब सेल्यूलोज बच्चों को बहुत बार समझ में नहीं आता, तो देखो सेल्यूलोज यानी रुई, कॉटन, तो कॉटन इज 98% क्या सेल्यूलोज। या सुपारी खाते तो सुपारी क्या है, सेल्यूलोज, बॉडी में पचता नहीं। प्लांट की जो छाल है, बार्क है, एक्सटर्नल सेल्यूलोज है ना, प्लांट के जितने भी फाइबर्स है सबके सब क्या है, सेल्यूलोज। तो हम कहेंगे वो शुगर कब से हो गए, शुगर तो नहीं हुई है ना। तो भाई स्टार्च है, सेल्यू-, सेल्यूलोज है, ग्लाइकोजन भी जो है वो भी किसी में आएगा, तो हम कहेंगे नॉन शुगर्स में आएगा, पॉलीसेकेराइड में आएगा।
ठीक है, अब ग्लाइकोजन तो आपको ग्लूकोज से मिलता जुलता लगता है, तो हम कहेंगे हाँ ग्लूकोज तो है, ग्लूकोज अपने आप में शुगर है, लेकिन बहुत सारे ग्लूकोज आपस में कंबाइन होते जाएंगे, ब्रांच्ड होते जाएंगे तो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाएंगे, लेकिन वो शुगर नहीं है। वो हमारे बॉडी में मतलब जैसे ना बहुत ज़्यादा खाना तो बहुत खाते हैं पर काम तो करते नहीं है, वर्कआउट तो करते नहीं है, तो ग्लूकोज एक्स्ट्रा हो के क्या हो जाता है, ग्लूकोज धीरे धीरे ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होता जाता है। अब ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करने का जो काम है ना, वो काम है इंसुलिन enzyme का। अब इंसुलिन सुना सुना लग रहा है, है ना, कि किसी को सुना होगा मैं इंसुलिन का इंजेक्शन लगवा के आया, दादा के, नाना के, मामा के, किसी के भी, है ना। तो बच्चों इंसुलिन, डायबिटिक पेशेंट्स में इंसुलिन की कमी हो जाती। भाई हम जितना खाना खा रहे हैं ओके, काम कर रहे हैं ओके, काम नहीं कर रहे हैं तो हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज है धीरे धीरे ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है और वो स्टोर हो जाता है लीवर के अंदर। ठीक है, बहुत ज़्यादा बायोलॉजी तो मुझे आती नहीं, बट हाँ ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है इंसुलिन enzyme की प्रेजेंस में और वो ग्लाइकोजन धीरे धीरे हमारी बॉडी में स्टोर होना शुरू हो जाता है। अब जरूरत के टाइम वो ग्लाइकोजन वापस ग्लूकोज में बदल जाता है। भाई अब खाना नहीं खाएंगे तो ऐसा तो है नहीं काम नहीं कर सकते। बहुत बार ऐसा होता है सुबह से शाम तक हमें खाना नसीब ही नहीं हुआ, इतना काम था, ये था वो था, कहीं गए, है ना, कुछ ऐसी कंडीशंस आ गई कि हमने खाना नहीं खाया, तो इट्स ओके, काम तो कर ही सकते हैं, जान थोड़ा निकल जाएगी, तो एनर्जी कहाँ से आएगी? तो हम कहेंगे एक्स्ट्रा स्टोरेज पड़ा है ना हमारे पास, वही ग्लाइकोजन वापस धीरे धीरे किस में कन्वर्ट हुआ, ग्लूकोज में, और वो ग्लूकोज से हमें एनर्जी मिल भी गई, है ना, तो हम वर्कआउट भी कर रहे हैं, ठीक है, और धीरे धीरे हमारा ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट भी हो रहा है। और नहीं, हम तो डेली खाना खा रहे हैं, काम कर रहे हैं और एक्स्ट्रा हमारा स्टोरेज पड़ा ही, तो धीरे धीरे वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है, फिर धीरे धीरे हम फैटी हो जाते हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा बायोलॉजी का टर्म है, तो मुझे सिर्फ आपको याद कराना है ग्लाइकोजन, ये भी कोर्स में है ना। तो भाई कार्बोहाइड्रेट दो तरह के होते हैं ले दे के, वेदर दे आर शुगर और दे आर नॉट शुगर. या तो शक्कर होंगे, शर्करा होंगे, या फिर शर्करा नहीं होंगे। शुगर होंगे तो वाइट होंगे, सॉलिड वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होंगे, क्रिस्टलीय ठोस होंगे, जल में विलय होंगे, स्वाद में मीठे होंगे। और शुगर ना है तो क्रिस्टल नहीं होंगे, अक्रिस्टलीय ठोस होंगे, फिर जल में अविलय होंगे, स्वादहीन होंगे, है ना, टेस्टलेस होंगे। ठीक है, अब अगर आप कह रहे हैं कि भाई शुगर से तो क्या सबसे बेसिक, तो मैं कहूँगी सबसे बेसिक मोनोसेकेराइड ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, ये आपके हो गए, है ना, और गैलेक्टोज भी पढ़ा था हमने, और ओलिगोसेकेराइड कि भाई दो मोनोसेकेराइड कंबाइन हो गए तो तुम डाई बोल देना, डाइसेकेराइड। तीन मोनोसेकेराइड कंबाइन हो गए तो तुम ट्राइसेकेराइड बोल देना, चार कंबाइन हो गए तो टेट्रा बोल देना। दो से लेके आठ तक कितनी भी इकाइयाँ जुड़ जाए उन सबको हम ओलिगोसेकेराइड के अंदर रखेंगे। और बहुत सारे मतलब दस से ज़्यादा हो जाए तो तुम पॉलीसेकेराइड में डाल देना, नौ दस जो भी हो जाए उसको पॉलीसेकेराइड में डाल देना। ठीक है, तो पॉलीसेकेराइड के उदाहरण तुम कहेंगे स्टार्च याद रख लो, सेल्यूलोज याद रख लो, और ग्लाइकोजन जिनके पीछे हमने होल एन लगाया था, होल एन मतलब बहुलक, है ना, तो बहुलक वाले सारे पॉलीसेकेराइड हैं, अदरवाइज तो हमारे पास है ही। ठीक है, तो भाई ये हमारा कार्बोहाइड्रेट का बेसिक क्लासिफिकेशन हो गया।
ठीक है, अब बच्चों हुआ क्या, तो हम कहेंगे कार्बोहाइड्रेट का <clears throat> जो हमने पहला डेफिनेशन दिया, कोई पूछ ले भाई कार्बोहाइड्रेट, तो हमने तो लिख दिया कार्बन के जलयुक्त यौगिक। तो हमने देखा भाई जनरल फॉर्मूला था C X H two O whole Y, तो बहुत सारे बाहर के लोग उसको फॉलो करने लग गए और बहुत बार घर के ही लोग हमने देखा उसको फॉलो नहीं करते। तो एक प्रॉपर डेफिनेशन दो ना भाई कार्बोहाइड्रेट को क्या बोले, तो हम कहेंगे देखो कार्बोहाइड्रेट में क्या हुआ एक्चुअली, जरूरी जरूरी जो चीज़ है ना, है ना, मैं तुम्हें कहूँ सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट लिखो, तो बच्चों कार्बोहाइड्रेट में सिंपलेस्ट की बात करूँ तो या तो एल्डिहाइड होगा या कीटोन होगा। कार्बोहाइड्रेट में या तो एल्डिहाइड ग्रुप होगा या कीटोन ग्रुप होगा, तो मैंने फिलहाल एल्डिहाइड लगा दिया सी एच ओ। ठीक है, अब बीच वाला जो कार्बन है सेकेंड नंबर, उस पर ओ एच ग्रुप होगा, अब बाकी सब पे क्या होगा, ओ एच ग्रुप होगा। तो ये सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है जिसे हम बोलते हैं ग्लिसरल्डिहाइड। ठीक है, आगे इसको वापस काम में लूंगी, इसलिए फिलहाल मैं सिर्फ आइडिया दे रही हूँ, लिखना नहीं है इसको, सिर्फ दिमाग में रखना है कि अच्छा ये ग्लिसरल्डिहाइड है। ठीक है, तो भाई सिंपलेस्ट मतलब सबसे छोटा बता दो कि कम से कम तीन कार्बन वाला होना चाहिए, तो स्मॉलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है ये। ठीक है, अब खास बात क्या है, तो एक तो मुझे कायरल कार्बन, किरेल कार्बन नजर आ गया, देखो इधर H है, इधर OH है, ऊपर एल्डिहाइड है, नीचे C H two O H है, तो कायरल कार्बन तो है, तो कार्बोहाइड्रेट में जनरली कायरल कार्बन होता ही है। ठीक है, तो दूसरा एल्डिहाइड ग्रुप है और बाकी सारे OH है। तो बच्चों कार्बोहाइड्रेट पॉलीहाइड्रोक्सी, मतलब एक से ज़्यादा OH ग्रुप तो होना चाहिए, तो बच्चों कार्बोहाइड्रेट पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड हो सकते हैं, और एल्डिहाइड छोड़ो कीटोन भी हो सकते हैं। तुमने अगर ये लिख दिया तो गलत थोड़ना था, ये भी हो सकता है। अब इसमें कायरल कार्बन नहीं है, जनरली होता है लेकिन इसमें नहीं है। तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन को हम क्या बोलेंगे, तो हम बोलेंगे कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, अभी शुगर से तो ओज आता है, तो तीन कार्बन वाला है तो ट्रायोज, एल्डिहाइड ग्रुप है तो एल्डोट्रायोज, कीटोन वाला ग्रुप है तो कीटोट्रायोज। ठीक है, है ना, तो थोड़ा सा ये ध्यान रखना है। फिलहाल इनको मुझे काम में नहीं लेना है, जब आएंगे तब हम इनको डिस्कस करेंगे। ये तो हल्का सा आइडिया, क्योंकि सेकंड टाइम पढ़ाऊंगी ना तब नया नहीं लगेगा, तब लगेगा हाँ कहीं देखा था। ठीक है, तो अब मुझे लिखना है कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण, और वर्गीकरण से पहले मैं कहूँगी नहीं भाई आप तो क्या करो, कार्बोहाइड्रेट की डेफिनेशन लिखो। तो बच्चों कार्बोहाइड्रेट का डेफिनेशन बनेगा पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। भाई आपको मैंने समझा दिया, एल्डिहाइड तो हो गई, अथवा कीटोन होगा, तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन।
पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। अब बच्चों जनरली इनमें कायरल कार्बन होता है। अभी हमने कीटोन वाला देखा उसमें नहीं है, वो एक ही ऐसा था जिसमें नहीं है, बाकी इनमें किरेल कार्बन होता है। पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन को हम कार्बोहाइड्रोक्सी कहते हैं। नहीं भाई, कार्बोहाइड्रोक्सी नहीं कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक तो कोई तकलीफ होगी नहीं। एल्डिहाइड ग्रुप होना चाहिए, बाकी सारे OH होने चाहिए, नहीं तो कीटोन होना चाहिए और बाकी सारे क्या होने चाहिए, OH होने चाहिए। ठीक है, तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन कार्बोहाइड्रेट क्या हो गया, डेफिनेशन ही नहीं बन रहा आज, कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। ठीक है भाई, और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तो हम कहेंगे भाई इनमें जनरली कायरल कार्बन होता है, एक आध को छोड़ दे तो बात ठीक है, बाकी इनमें कायरल कार्बन होता है। तो सामान्यतया इनमें इनमें कायरल कार्बन यानी किरेल कार्बन, किरेल कार्बन समझते हो ना, ऐसा कार्बन जिसकी चारों वैलेंसी, चारों संयोजकताएं अलग-अलग समूह से जुड़ी हो। तो बच्चों जनरली इनमें किरेल कार्बन या असममित कार्बन उपस्थित होता है, होता ही है, उपस्थित होता है। इन्हें हम कहते हैं कार्बोहाइड्रेट्स। ठीक है, अब क्लासिफिकेशन तो हमने पढ़ लिया था, शुगर और नॉन शुगर। शुगर में हमने कहा था मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड, और नॉन शुगर में हमने कहा था, क्या कहा था, पॉलीसेकेराइड। ठीक है, अब और अच्छे से क्लासीफाई करूं तो बच्चों शुगर्स को भी क्लासीफाई कर सकते हैं। भाई शुगर तो है, है ना, लेकिन शुगर है तो कैसे है, क्या अपचायी शर्करा है, अनअपचायी शर्करा है, उसको हम आने वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम कार्बोहाइड्रेट में डेफिनेशन लिखते हैं, भाई शुगर्स क्या है। तो बच्चों कार्बोहाइड्रेट और कार्बोहाइड्रेट में आपके पास जो नेक्स्ट टॉपिक है ये हमने पढ़ लिया, शुगर नॉन शुगर। अब है हम्म शुगर्स क्या है। ठीक है, तो पहले हम लिख देते शुगर्स, शर्करा। शुगर्स क्या है, तो हम कहेंगे शुगर्स तो हमने पढ़ा था भाई, ऐसा कार्बोहाइड्रेट जो क्या होना चाहिए, श्वेत होना चाहिए। ठीक है, तो लिख देते साथ में भाई वे कार्बोहाइड्रेट्स जो वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड। ठीक है, तो वे कार्बोहाइड्रेट्स जो श्वेत क्रिस्टलीय ठोस ठीक है, वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड यानी श्वेत क्रिस्टलीय ठोस, फिर जल में विलय, ठीक है, जल में विलय और स्वाद में मीठे होते हैं। ये सारी खास बातें होनी चाहिए, स्वाद में मीठे होते हैं, शुगर्स कहलाते हैं। ठीक है, उन कार्बोहाइड्रेट्स को हम कह देंगे शुगर्स यानी कि शर्करा। ठीक है, अब मोनोसेकेराइड क्या है, ओलिगो क्या है, उसे हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हमारा एक जनरल इंट्रोडक्शन हो जाए कि हाँ भाई कार्बोहाइड्रेट्स क्या है। मोनोसेकेराइड में पहुंचते पहुंचते मोनो सीधा कहाँ से आ गया, आया कहाँ से मोनो, शुगर्स में आया। शुगर क्या है, पार्ट ऑफ द कार्बोहाइड्रेट है, है ना। ये बेसिक चीज़ें हमारी क्लियर होनी चाहिए। तो हम कहेंगे चलो यहाँ तक तो क्लियर। अब बच्चों ठीक है शुगर्स, अब अगर मैं आपसे कहूँ भाई नॉन शुगर्स, नॉन शुगर्स की बात करेंगे अशर्करा, ठीक है, नॉन शुगर्स अशर्करा, तो पार्ट ऑफ द कार्बोहाइड्रेट तो है ही, उसमें तो किसी ने मना किया ही नहीं, कार्बोहाइड्रेट्स तो है, लेकिन अक्रिस्टलीय ठोस है। ठीक है, तो भाई वे कार्बोहाइड्रेट जो वे कार्बोहाइड्रेट जो क्या है, तो हम कहेंगे क्रिस्टल नहीं। अच्छा, क्रिस्टल नॉन क्रिस्टल तो समझते हो, अमॉर्फस सॉलिड जिसे बोलते हैं। क्रिस्टल मतलब परफेक्ट ज्योमेट्री, निश्चित शेप, निश्चित ज्यामिति, निश्चित आकार, और अक्रिस्टल मतलब अनिश्चित आकृति, अनिश्चित आकार, अनिश्चित ज्यामिति। ठीक है, तो बच्चों वे कार्बोहाइड्रेट जो क्या है, तो हम कह देंगे भाई आप कह दो कि ये शुगर नहीं है, है ना। अब शुगर नहीं है मतलब तो हम कहेंगे वे कार्बोहाइड्रेट जो कलरलेस कह देते हैं इनको, रंगहीन, ट्रांसपेरेंट होते, रंगहीन, अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस, जल में अविलेय और स्वादहीन, स्वादहीन व जल में अविलेय होते हैं। ठीक है, जल में अविलेय होते हैं। अब ओवरऑल जो आएगा बच्चों इसका उदाहरण, तो हम कहेंगे इसका एग्जाम्पल आएगा पॉलीसेकेराइड। ठीक है, और अगर पॉलीसेकेराइड में भी मैं बात करूं तो हम कहेंगे पॉलीसेकेराइड तो हमने तीन पढ़ ली, हमारे कोर्स में तीनों है, हमारे सिलेबस में स्टार्च है, स्टार्च का पूरा स्ट्रक्चर है, है ना। सेल्यूलोज तो स्टार्च का स्ट्रक्चर, थोड़ा चेंज करना है सेल्यूलोज हो जाएगा, और उसी में थोड़ा मॉडिफिकेशन करेंगे तो ग्लाइकोजन हो जाएगा। ठीक है, तो भाई स्टार्च, सेल्यूलोज और ग्लाइकोजन, स्टार्च मैंने बता दिया है ना। जैसे हमारी बॉडी में जो एक्स्ट्रा फूड है वो ग्लाइकोजन के रूप में संचित हो जाता है, प्लांट बॉडी में जो एक्स्ट्रा फूड है वो स्टार्च के रूप में, आलू में स्टार्च होता ही है, है ना, और सेल्यूलोज मैंने आपको बता दिया। तो ये तीनों के तीनों क्या है, तो हम कहेंगे भाई ये तीनों के तीनों नॉन शुगर्स है। तो अभी इतना क्लियर है ना कि भाई ये इनका जो उदाहरण आएगा दैट इज पॉलीसेकेराइड, ये सारे के सारे क्या है, पॉलीसेकेराइड। अब आगे हम पढ़ेंगे कि भाई पॉलीसेकेराइड वे कार्बोहाइड्रेट जो जल अपघटन में बहुत सारे मोनोसेकेराइड देते हैं वो पॉलीसेकेराइड। फिर पिछली बार हमने क्या देखा था शुगर्स में, तो हमने कहा था भाई मोनोसेकेराइड्स, तो सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट, भाई कार्बोहाइड्रेट जो आगे जल अपघटित नहीं होते, भाई पानी में अगर मैंने ग्लूकोज घोला है तो ग्लूकोज में छः कार्बन है ना, तो पानी में छः के छः हैं, यूँ नहीं है तीन टूट गए तीन टूट गए, ऐसा नहीं है, हाँ गलत। लेकिन पानी में मैंने डाईसेकेराइड घोला है तो दो मोनो बन जाएंगे, ट्राईसेकेराइड घोला है तो तीन मोनो बन जाएंगे, टेट्रा घोला है तो चार बन जाएंगे, पॉलीसेकेराइड घोला है तो जल अपघटन पे बहुत सारे मोनोसेकेराइड यूनिट देंगे। तो मतलब ले दे के जो बात खत्म हो रही है वो मोनोसेकेराइड पे खत्म हो रही है। तो कार्बोहाइड्रेट की जो बेसिक यूनिट है, है ना, यानी, अ, सबसे छोटी इकाई है, उसे हम क्या कहेंगे, तो वो मोनोसेकेराइड, यानी सरलतम कार्बोहाइड्रेट है तो मैं कह दूंगी मोनोसेकेराइड। वे कार्बोहाइड्रेट जो आगे जल अपघटित नहीं होते, घुल जाएगा, अपघटित मतलब टूटेगा नहीं, तो हम कहेंगे वो मोनोसेकेराइड है। एज इट इज भाई जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना लिया इसलिए पानी में घुल गया, लेकिन उसका आगे ब्रेकअप नहीं होना है, उसका टूटना पॉसिबल नहीं है। Simplest form of carbohydrate that is monosaccharide. तो अब हम आने वाली क्लास में मोनोसेकेराइड, फिर मोनोसेकेराइड में ग्लूकोज, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, फ्रैक्टोज, फ्रैक्टोज का स्ट्रक्चर, फिर ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, यही क्यों है, छः कार्बन है, मेन फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड है, है ना, बाकी पांच ओ एच है, इन सब के प्रूफ देने हैं कि भाई ये सब आया कहाँ से, ठीक है, तो इन सब के प्रूफ देने हैं, तो वो हम डिस्कस करेंगे अगली क्लास में, ठीक है। तो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में कार्बोहाइड्रेट में मोनोसेकेराइड को डिस्कस करने के लिए। Till then keep studying, take care and good bye.